मैं देखना चाहरा था आप लोग क्या पढ़ रहे हो कैसे पढ़ रहे हो क्या इश्यूज्ज है अबाग अधाप है नो बैक अधाप तर पर सिविल सहन है सची वश्तर पर जासे कि वंचीत वर गए उसकी भागिदारी बहुत ही कम है तो सर उमकी पॉलिसी कैसे हम लोगों के थेवर में वो सब्पी है मेरा मेरी ब्रॉडली थिंकिंग है की तो बताओ तो सिर्फ पांच जबाब मिलते थे मतलब 99.99% लोगों ने मुझे बस पांच जबाब दिये लॉयर, डॉक्टर, एंजिनियर, IAS, IPS या फिर पुलीस और आद्मिय शाहिद एक लड़की मिली इसने कहा कि मैं अपना बिजनेस चलाना चाहती हूँ तो इसलिए मैं ने सुचा कि मैं आप से आगे थोड़ा पूछ लूँ आपका आपकी इस्पिरेशन क्या है क्या कर रहे हो क्या कोशिश कर रहे हो क्या मुश्किल है यह मैं समझना चाहरा था क्योंकि आप आप उन पांच में से एक एक दो हो सिस्टम में दो तीन जगा खाने हैं तो हमारे लिए आइटी सेक्टर का रोट पैप क्या है अधर बिजनेस के रोट पैप क्या है इस्टाप कैसे कुलते हैं तो इसकी नौलेज नहीं होती है से हमारे आप अपर टेंस ने साफ नेता है मैं यह प्रिल्ग प्रतिष्ण यह आपका नहीं है या समाज का इसका है समाज का है समाज का है समाज का है होना नहीं चाहिए मानलो आपने यह competitive exam किया और किसी ना किसी कारण आप पास नहीं हुए अगर आप लोग यह काम नहीं करोगे तो कौन करेगा आपकी एज क्या है 21 पर आप कह रहे हो कि मुझे option भी नहीं चाहिए मगर मेरी जम्हादारी है कि आपको option B भी मिल जाए मेरा मेरी broadly thinking है कि opportunity अबको मिलनी चाहिए बट बेसिकली क्या है कि बहुत कम लोगों ने हिंदुस्तान का पूरा पावर कैप्चर करें मैनुफैक्चरिंग से ही रोजगार बन सकता है और मैनुफैक्चरिंग का जो चैलंज है फ्रेंक्ली वह चाइना डॉमिनेट कर रहा है और हिंदुस्तान को डॉमिनेट करना पड़ेगा जब तक हम उस रास्ते पर नहीं चलेंगे तब तक हमारा 99 परसेंट पोपिलेशन एक परसेंट जॉब्स को डूबता रहेगा आम मिडिल क्लास का बच्चा है उसको हम इस पट्री पे लगा देंगे 99 परसेंट तो आप फेली करोगे एक परसेंट निकल जाएगा वह बहुत कुछ हो जाएगा और 99 परसेंट क्या कहेंगे अगर मैंने सो बच्चों को यहां बैठा दिया और का कि भाईया आप मेंसे एक बचेगा 99 की ठीक है दस की गलती हो सकती है पंद्रग ही हो सकती है बीज की हो सकती है बट 30-40-50 परसेंट कि तो नहीं हो सकती अगर आप हिंदुस्तान के बैंकिंग सिस्ट्म परसेंट के लिए अगर आप हिंदुस्तान के बैंकिंग सिस्टम को देखो आपने कहा कि हमें बैंक लोन नहीं मिलता आपने कहा कि मुद्रा लोन मतलब परायास है उसको मिलता होगा प्रोसेस नहीं है वो ठीक है मगर अगर आप देखें तो 10-15 लोग हिंदुस्तान के पूरे बैंकिंग सिस्टम को कंट्रूल कर ठीक है उनका बिजनस फेल ह हो सक्सीड हो कुछ भी हो कोई पढ़नी बढ़ता है तो पूरा पूरा जो बैंकिंग सिस्टम है जिसको डिस्ट्रिब्यूट करना चाहिए सबसे पहले वो पिलकुल कॉंसेंट्रेटेटिट हातों में पांच दस लोगों के हातों में मेरा मुता यह है कि जैसे आपने का यहां कुछ बातना चाहते हैं तो में यह तो पता लगाना पड़ेगा बाइया यहां यहां पर कितने कितने अलग लोग तो मैं सोचता हूँ कि पहला कदम सेंसस आपकी हटी तूटी है तो एक्सरे तो करना पड़ेगा ना एक्सरे के बिना में वहाँ पर इलाज करना शुरू कर दूं को मतलब नहीं उसके बाद एक बार पता लगया कौन लोग है फिर पॉलिसी पानेने में असान हो जाए पुझे बहुत खुशी हो इसर में आपको जिसको अंदर है जिसको ऑपचुनिटी नहीं मिल रही है जिसको दबाया जारहा है जिसको डराय जारहा है घंकाय जारहा है उसकी रक्षा करना में एको मुझे क्या लगा भारत जोड़ों में कि इतनी एनरजी है देश में मतलब अनलिमिटेड है और जाया हुरी है मतलब जो इतना capable लड़का है लड़की है उसके लिए रास्ता ही नहीं बन रहा है उदासा पड़ा हुआ है तो यह मुझे मतलब और यह हर स्टेट में था अरे नहीं राहूं मेरा फिफ्टीन येर्स का रीवधाप समय देगा अच्छा फिफ्टीन येर्स पूरा हुआ है अपी अफे इत्शा लगा उन्होंने रीयलिटी कि भारत की घ्यलिटी और गृदी की रीयलिटी बता एक जो वास्तों में है वही हो रहे है उन्हों पर अच्छह जलगा पर वेकार बहुत अच्छा लगा है अधर सेक्टर्स मों को फोट चुंती ही नहीं निल देगा आ ऐसे कारिकरम होने चाहिए तक यहानने जगाउं कि लोग भी जूट सकें और अपनी बातों को रख सकें